हे दोस्तों, आज है ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर 2022। मार्केट के अंदर आज काफ़ी कमजोरी देखने को मिला, जहां पे nifty 50 क्लोजिंग दिया अठारह हज़ार एक सौ उनसाठ पॉइंट पे, लगभग 0.81% गिरावट के साथ, जो कि पहले से एक्सपेक्टेड भी था। और लास्ट डे मैं आपको इसके ऊपर अलर्ट भी किया था कि आज मार्केट पलट सकता है, मतलब थोड़ा बहुत कमजोर रह सकता है, और वैसे ही हमें देखने को मिला। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे आगे कि आज जो मार्केट के अंदर करेक्शन हुआ इसके पीछे रीज़न क्या है, उसके साथ साथ क्या मार्केट फर्दर गिरावट होगा, अगर गिरावट हुआ तो कहाँ तक गिर सकता है या यहाँ से बाउंस बैक देखने को मिलेगा। तो आज बेसिकली अगर देखा जाए जो मेन सेक्टर है, मतलब जहाँ पे nifty का वेटेज सबसे ज़्यादा है, एक तो हो गया आपका बैंक nifty जिसका वेटेज सबसे ज़्यादा है, वहाँ पे भी हमें कमजोरी देखने को मिला। उसको छोड़ के एनबीएफसी सेक्टर के अंदर भी थोड़ा बहुत गिरावट हुआ। स्पेशली अगर हम बात करें दूसरा सबसे वेटेज वाला सेक्टर nifty का, वो हो गया आपका IT sector, जिसके अंदर आज लगभग डेढ़ परसेंट के आसपास गिरावट देखने को मिला। ये तो दोस्तों हो गया मार्केट के अंदर की बात। अब बात करेंगे कुछ इंटरनेशनल न्यूज़, इंटरनेशनल जो मार्केट, उसके ऊपर भी हमें एक इंपैक्ट देखने को मिला आज इंडियन मार्केट के अंदर। जैसे कि इसके पहले भी मैं आपको बहुत बार बताया था कि आज की डेट पे कहीं ना कहीं चाहे वो इंडियन मार्केट हो, चाहे वो एशियन मार्केट हो, चाहे वो यूरोपियन मार्केट क्यों ना हो, एकदम अंधाधुंध फॉलो कर रहा है किसको, अमेरिकन बाजार को, मतलब dow Jones हो गया या dow Jones फ्यूचर को। सुबह में फ्यूचर को, शाम को फ्यू-, अ, मतलब dow Jones को। तो फिलहाल आज सुबह से अगर हम बात करें dow Jones फ्यूचर के अंदर काफ़ी, अ, नेगेटिव देखने को मिला। जैसे कि आप देख लीजिए कुछ टाइम पहले तो और भी नीचे चल रहा था और अभी थोड़ा बहुत हमें रिकवरी देखने को मिला। फिर भी आप देख सकते हो dow Jones का फ्यूचर जो है लगभग zero point two six percent down चल रहा है। तो इसका एक बहुत बड़ा इंपैक्ट हमें आज इंडियन मार्केट ओपन होने के साथ साथ ही देखने को मिल गया। अब देखिए जबकि यहाँ पे यूरोपियन इंडेक्स की बात करें तो यहाँ पे भी आपको नेगेटिव भी देखने को मिलेगा। जैसे कि डैक्स देखिए फिलहाल आधा परसेंट नीचे ट्रेड कर रहा है। एफ टी एस ई हंड्रेड अभी तक नेगेटिव चल रहा था, अभी कुछ टाइम पहले पॉजिटिव में आया। सी एस ई फोर्टी से लेके Euro Stoxx fifty, F T S E M I B, but जो बड़े बड़े इंडेक्स है यूरोपियन कॉन्टिनेंट का, वहाँ से हमें गिरावट देखने को मिला। आई बी एक्स थर्टी फाइव थोड़ा बहुत पॉजिटिव में है। साथ ही साथ दोस्तों अचानक से डॉलर इंडेक्स के अंदर काफ़ी स्पाइक देखने को मिला, जो कि लास्ट ट्रेडिंग वीक फ्राइडे के दिन हमने देखा था। डॉलर इंडेक्स जो कि अप्रॉक्स, अ, एक सौ छः पॉइंट समथिंग इसी लेवल के आसपास क्लोजिंग दिया था। आज की डेट पे अगर हम बात करें लगभग एक सौ सात के ऊपर पहुंच चुका है। साथ ही साथ देखिए जिस वजह से जो इंडियन करेंसी का वैल्यूएशन है वो काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है। मतलब लास्ट फ्राइडे के दिन हमने देखा था 81 पॉइंट समथिंग पहुंच गया था, अभी देखिए लगभग 82 के आसपास पहुंच चुका है। मतलब वन यूएसडी के अगेंस्ट में जो इंडियन रूपी है अभी फिलहाल 81.772 पे ट्रेड कर रहा है। कमोडिटी मार्केट की बात करें, एक बार मैं आपको अपडेट दे देता हूँ। कमोडिटी मार्केट भी थोड़ा बहुत हमें कमजोरी देखने को मिला। अब ये सब चीज़ के जो पीछे जो एक्चुअल रीज़न है कि फिर से एक बहुत बड़ा रेट हाइक हो सकता है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो ये बेसिकली यूएस का एक बहुत जाने माने वेबसाइट है, वहाँ पे ये न्यूज़ पब्लिश हुआ। तो देखिए द फेड मिनट्स, जैसे कि आपको मालूम है कि दो दिन बाद फेड मिनट्स होगा। फेड मिनट्स क्या है? फेड मिनट्स मतलब जो यूएस का सेंट्रल बैंक है फेडरल रिजर्व, उसका एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का मीटिंग होगा। वो एफओएमसी मीटिंग नहीं है, ठीक है, वो नॉर्मल एक मीटिंग होगा और उस मीटिंग के आउटकम के थ्रू आपको पता चलेगा कि 14 दिसंबर पे जब फिर से एफओएमसी मीटिंग होगा उस मीटिंग के दौरान क्या फिर से एक बहुत लंबा चौड़ा repo rate hike होगा या क्या कुछ होगा, उस मीटिंग के दौरान आपको पता चलेगा। तो जिस वजह से बेसिकली फेड मिनट्स जो कि इस ट्रेडिंग वीक पे ही होगा ट्वेंटी थर्ड को, ये बहुत ज़्यादा मायने रखता है मार्केट के लिए। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो न्यू न्यूज़ का headline, the Fed minutes may deliver a massive blow to stock market. यहाँ पे क्लियर कट मेंशन भी किया। जैसे कि देखिए यहाँ पे कुछ समरी वगैरह भी लिखा हुआ है, जैसे कि the November Fed minutes will be released Wednesday afternoon, मतलब ट्वेंटी थर्ड को, मतलब यहाँ पे यूएस के अकॉर्डिंग, ठीक है। The bond and currency market are already preparing for the very hawkish minute. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो कि करेंसी मार्केट हो गया या बॉन्ड मार्केट, यहाँ पे ऑलरेडी इसका इंपैक्ट हमें देखने को मिल गया। और उसके साथ साथ दोस्तों चाहे हम ग्लोबल मार्केट की बात करें या इंडियन मार्केट की बात करें तो ऑब्वियसली इसका भी एक इंपैक्ट देखने को मिला। साथ साथ दोस्तों आपको ये भी ध्यान होना चाहिए, ना केवल एफओएमसी मीटिंग होगा, उसके साथ साथ जो कि आरबीआई का एमपीसी मतलब मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का मीटिंग भी होगा। तो सेम टू सेम मतलब उसी हफ्ते के आसपास ही आपको देखने को मिलेगा, मतलब एक साथ दो बहुत बड़े बड़े झटका यहाँ पे लग सकता है मार्केट को। तो जिस वजह से बेसिकली पहले से ही थोड़ा बहुत मार्केट प्रिपेयर हो रहा है। साथ साथ देखिए यहाँ पे इंडियन इकोनॉमिक ग्रोथ के ऊपर गोल्डमैन सैच, गोल्डमैन सैच कौन है? बेसिकली ग्लोबल इन्वेस्टमेंट बैंक है, यूएस बेस्ड। तो गोल्डमैन सैच की तरफ से जो कि कट किया है इंडियन इंडिया का जो जीडीपी ग्रोथ रेट है फाइनेंशियल ईयर 2023 के, जो कि पहले दिया था लगभग 6.9 परसेंट के आसपास, अभी देखिए जो फ्रेश यहाँ पे फोरकास्ट किया है 5.9 परसेंट। तो इसका भी एक थोड़ा बहुत झटका यहाँ पे लगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो लास्ट ईयर पे इसका जो एस्टिमेट बताया था कि 6.9 परसेंट के आसपास, जो कि अभी थोड़ा बहुत यहाँ पे कट करने के साथ साथ 5.9 परसेंट कर चुका है, क्योंकि जो यहाँ पे डिमांड है, मतलब आप देख सकते हो कंज्यूमर डिमांड जो वो काफ़ी हद तक स्लो हो चुका है ग्लोबल इकोनॉमी की वजह से। तो इसका भी एक बहुत बड़ा इंपैक्ट हमें आज मार्केट में देखने को मिला। तो दोस्तों ये कुछ दो तीन इंपॉर्टेंट रीज़न है जिस वजह से आज मार्केट काफ़ी कमज़ोर था। उसके साथ साथ दोस्तों ये चीज़ भी आपको भूलने की ज़रूरत नहीं है कि हमारे पड़ोसी मुल्क मतलब हमारे नेबर कंट्री चाइना के अंदर जो कोविड का केस है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। ये एक बहुत बड़ा रीज़न है आज मार्केट जो कि डाउन होने के पीछे, जिस वजह से ना केवल आज इंडियन मार्केट बल्कि एशियन मार्केट जब से ओपन हुआ था लगातार हमें डाउन देखने को मिला। जैसे कि देखिए Asia share market fret on China Covid outbreak, तो मैसिव रेट से यहाँ पे फिर से स्पाइक देखने को मिला। ये आप देख लीजिए लास्ट तीस दिन का जो कि चार्ट है कोविड का चाइना के अंदर, तो आप देख सकते हो जो ग्राफ है आपको रैपिडली ऊपर की तरफ जाता हुआ नजर आएगा, जो कि कुछ दिन पहले हमने देखा था पैंतालीस हज़ार न्यू केस आ गया, लास्ट डे लगभग पच्चीस छब्बीस हज़ार के आसपास, मतलब फिर से हमें ऊपर की तरफ मूव देखने को मिला। इसका मतलब यह है कि देखिए लास्ट टाइम हमने देखा था अप्रैल मई के दौरान जब फिर से कोविड रेज हुआ था चाइना के अंदर, एकदम से बड़े बड़े इंडस्ट्रियल एरिया या मेन सिटीज़ के अंदर जो कि कंप्लीट लॉकडाउन घोषित हो गया था चाइना के अंदर, और उसका एक बहुत बड़ा इंपैक्ट ना केवल इंडियन मार्केट बल्कि पूरा का पूरा ग्लोबल मार्केट में देखने को मिला था। क्योंकि देखिए चाइना भले ही इंडिया के साथ कुछ भी रिलेशन हो, बट चाइना के साथ इंडिया का बहुत भारी मात्रा में व्यापार होता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट, साथ ही साथ चाइना एक बहुत बड़ा हब भी है, ग्लोबल हब भी है, तो ये चीज़ भी आपको ध्यान में होना चाहिए। तो ये बेसिकली कुछ इंपॉर्टेंट रीज़न है जिस वजह से आज मार्केट काफ़ी कमज़ोर था। अभी चलिए मैं आपको सीधा चार्ट पैटर्न के ऊपर लेकर चलता हूँ, वहाँ पर जाके हम कंप्लीट डिस्कशन करेंगे अगर क्या मार्केट के अंदर फर्दर गिरावट हो सकता है या नहीं हो सकता है, या तो यहाँ से हमें बाउंस बैक देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे दोस्तों चार्ट पैटर्न बहुत कुछ इंपॉर्टेंस रखता है मार्केट के लिए।
चार्ट पैटर्न एनालिसिस को थोड़ा ध्यान से समझना, ध्यान से ऑब्जर्व करना, क्योंकि यहाँ पे हर एक पॉइंट हर एक सेकंड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, ठीक है। तो देखिए ये आपके सामने ओपन है लास्ट एक दो दिन का चार्ट, सॉरी एक दो महीने का चार्ट पैटर्न। इसके पहले भी मैं आपको एक बार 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 एक चीज़ बोला था कि कभी भी दोस्तों, चाहे वो टॉप इंडेक्स क्यों ना हो, चाहे वो टॉप कंपनी क्यों ना हो, चाहे वो कोई भी शेयर क्यों ना हो, हमेशा के लिए ऊपर भी नहीं रह सकता, हमेशा के लिए नीचे भी जा नहीं सकता, उसको कभी ना कभी बाउंस बैक करना पड़ता है या न्यूट्रल पोजीशन पर आना पड़ता है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि अक्टूबर और पूरा नवंबर लगभग डेढ़ महीने nifty 50 के अंदर कोई बहुत बड़ा मैसिव करेक्शन हमें देखने को नहीं मिला, जबकि होना चाहिए था। मतलब लगातार हमें देखा कि ऊपर की तरफ मूवमेंट देखने को मिला मार्केट के अंदर। उसके बाद देखिए आज की डेट पे ये सारे न्यूज़ के कारण अभी धीरे धीरे थोड़ा बहुत कमजोरी देखने को मिला। तो ये तो एक बहुत बड़ा पॉइंट हो गया कि मार्केट एकदम से ओवरबॉट जोन के करीब करीब पहुंच गया था, मतलब स्ट्रॉन्ग जोन को ब्रेक करके ओवरबॉट जोन के करीब करीब पहुंच गया था। तो यहाँ से एक न्यूट्रल जोन की पोजीशन में आना था मार्केट को, थोड़ा बहुत यहाँ पे करेक्शन देखने को मिला। बात यह कि कहाँ तक आएगा। लास्ट टाइम हमने देखा था मार्केट जब यहाँ पे आया था, मतलब लगभग 18,250 पे, उसके बाद थोड़ा एक दो तीन दिन के लिए करेक्शन हुआ था, तब nifty 50 को जो कि सपोर्ट मिला था 18,000 का लेवल। अच्छी बात है, इस बार अगर ये लेवल ब्रेक होता है, मतलब जहाँ पे आज सपोर्ट मिल गया हमने देखा 18,150, ये लेवल अगर ब्रेक होता है तो डेफिनेटली 18,000 तक पहुंच सकता है, 18,000 से लेकर 18,050। ये सबसे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल होगा nifty 50 के लिए, क्योंकि लगातार हमने देखा नवंबर के महीने जब ये लेवल ब्रेक करके ऊपर आया, लगातार इसी लेवल के ऊपर जो कि मार्केट था और nifty 50 इसी लेवल के ऊपर काफ़ी स्टेबल भी नजर आ रहा था, क्योंकि एक टाइम पे कहीं ना कहीं हमने देखा भी था कि 18,000 से लेकर 18,100, मतलब कौन सा महीना, अगस्त सितंबर के महीने पे हमने देखा जब देखिए यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल किया था, काफ़ी रेजिस्टेंस फेस किया था। तो जिस वजह से उसका जो पुराना रेजिस्टेंस है आज की डेट में एक सपोर्ट बन चुका है। बट इतना मैं आपको थोड़ा सा भरोसा दिला सकता हूँ कि देखिए इंडियन भले ही ग्लोबल मार्केट में कुछ भी रेजिशन हो जाए, कुछ भी हो जाए, एकदम गिर जाए, खत्म हो जाए, बट इंडियन मार्केट में उतना ज़्यादा मैसिव क्रैश या मैसिव डाउनफॉल होने का चांस काफ़ी कम है। तो जिस वजह से थोड़ा निश्चिंत होकर रहिए, टेंशन फ्री होकर रहिए। अगर गिरता भी है हमेशा क्वालिटी शेयर में फोकस करना, ठीक है। क्वालिटी शेयर मतलब यहाँ पे market leader company blue chip share में इन्वेस्ट करना, ताकि लॉन्ग टर्म में आपका वेल्थ अच्छा खासा क्रिएट करके दे। अब बात यह है कि nifty 50 के साथ साथ दोस्तों आपको बैंक nifty के ऊपर भी नजर रखने की जरूरत है। क्यों? क्योंकि बैंक nifty कहीं ना कहीं देखिए nifty 50 हो सकता है कि अपने ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहा है या ऑल टाइम हाई को अभी तक ब्रेक नहीं किया, बट बैंक nifty क्या किया, बैंक nifty ने दोस्तों बहुत ही आसान तरीके से अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करके निकल गया, जो कि दो दिन पहले भी हमने देखा था, एक फिर से अपना ऑल टाइम हाई सेट भी किया। तो कहीं ना कहीं दोस्तों बैंक nifty के अंदर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर है, क्योंकि ऑलरेडी देखिए बैंक जो बड़े बैंक है जिसके अंदर H D F C bank हो गया, आई सी आई सी बैंक हो गया, कोटक महिंद्रा एक्सिस जो कि टॉप चार बैंक है, उसके साथ साथ एस बी आई को उठा लीजिए, ये सारे बैंक इतना ज़्यादा चल चुका है जो इसका जो आर एस इंडेक्स देखिए आज थोड़ा बहुत कमज़ोर होने के बावजूद भी लगभग 66 पॉइंट समथिंग या 67 के आसपास चल रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों बैंकिंग सेक्टर में अगर थोड़ा बहुत करेक्शन या थोड़ा बहुत कमजोरी भी होता है तो उस केस में दोस्तों इसका एक बहुत बड़ा इंपैक्ट आपको nifty 50 के अंदर देखने को मिलेगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा वेटेज तो वही उसका ही है, मतलब बैंक nifty का ही है। तो जिस वजह से अगर लोअर साइड की बात करें तो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल अभी हमने डिस्कशन किया अठारह हज़ार का जो इंपॉर्टेंट लेवल है। ऊपर की तरफ अगर हम बात करें, लास्ट टाइम भी हमने देखा था जहाँ पे स्ट्रांगली रेजिस्टेंस फेस किया था अठारह हज़ार चार सौ, ये लेवल अगर ब्रेक करके निफ्टी पहुंच जाते हैं ऊपर तो उस केस में अठारह हज़ार छः सौ जो कि निफ्टी का ऑल टाइम हाई है इसके ऊपर जा सकता है। फिलहाल ये कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स है जो कि आपके साथ मैं डिस्कशन किया, बट साथ साथ मैं सबको रिक्वेस्ट करूंगा, स्पेशली बिगिनर्स को, स्पेशली न्यू ट्रेडर्स इन्वेस्टर्स को, कि आज की डेट में मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल है, तो जिस वजह से गलती से भी कोई भी फ्यूचर ऑप्शन के अंदर अगर आप यहाँ पे इन्वेस्ट मत करना या यहाँ पे बाई सेल मत करना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे फंसने का चांस है, क्योंकि किसी को नहीं मालूम कि कल क्या होगा आज क्या होगा, ठीक है, जिस वजह से मार्केट काफ़ी ज़्यादा अनसर्टेन, काफ़ी अनप्रेडिक्टेबल बन चुका है। तो ये सारी चीज़ आपको ध्यान में होना चाहिए, हमेशा लेवल्स और सपोर्ट को प्ले करके क्वालिटी शेयर में इन्वेस्ट कीजिए। बाकी दोस्तों अपडेट देने के लिए तो मैं हूँ आपके लिए। बाकी दोस्तों यहाँ पे वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।